Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज भी मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इजी kitchen hacks जो हमारी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, जो हमें ज़रूरी है जानना। तो मैं आपको कुछ हैक्स बताती हूँ। तो सबसे पहला हैक्स जो है वो है हमारा bathuae का। तो बथुआ दोस्तों हम लाते हैं, बथुआ हुआ या फिर मेथी का साग हुआ या पालक का, कोई भी चीज़ का साग हम लाते हैं तो उसे बनाने में बड़ी दिक्कत होती है। एक एक पत्ती हमें इस तरह से निकालनी पड़ती है और डंठल को हमें अलग करना होता है, तो बड़ा हमारा दिमाग ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए हम बहुत ही अच्छा हैक्स एक यूज़ करेंगे दोस्तों। इसके लिए मैंने लिया है स्पैचुला, आप देख सकते हैं, जिससे हम पकौड़ियाँ या फिर छानने वाला काम करते हैं। तो हमें ले लेना है और इस तरह से हमें उसमें से गुजार देना है bathuae को। तो डंठल उसके अलग और पत्तियाँ अलग हो जाएंगी। आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही इजी ट्रिक है। अब ज़रूर इसको आप एक बार ट्राई करिएगा दोस्तों। अगर आपके पास बड़ा है स्पैचुला तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं आप। मेथी या फिर bathuae का साग भी बना सकते हैं, पालक भी बना सकते हैं। डंठल अलग हो जाएगी दोस्तों, पत्तियाँ सिर्फ हमें मिलेंगी। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है, ज़रूर एक बार अपनाइएगा दोस्तों। आपको कैसा लगा बताइएगा कमेंट में लिख करके कि आपको मेरी ये ट्रिक कैसी लगी। अब आते हैं दूसरी ट्रिक पर। तो दोस्तों, हमारे मसल्स में बहुत ही दर्द होने लगता है कभी-कभी, ठंडक में ज़्यादातर हमारे पैरों में बहुत दर्द होता है, ऐंठन होती, ऐंठन होने लगती है और हमारी जो मसल्स होते हैं उसमें बहुत ही खिंचाव आने लगता है। तो अगर अचानक आपके पैर में कभी दर्द होने लगे या हाथ में दर्द होने लगे तो इस तरह से आप एक दुपट्टा ले लें। थोड़ा दुपट्टा बड़ा और पतला होना चाहिए जो आसानी से इस तरह से मुड़ जाए। तो उसको जहाँ पर दर्द हो उस आप पैरों में हल्के हाथों से इस तरह, जिस तरह से आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, उस तरह से आप बांध लें तो आपको बहुत ही जल्द आपको दर्द से निजात मिल जाएगी दोस्तों। तो ये ट्रिक मेरी बहुत ही ज़्यादा यूनिक और बहुत ही एंटिक है, आप ज़रूर इसको करिएगा। मैं हमेशा इसको यूज़ करती हूँ। बहुत ही हल्के हाथों से इसे बांधना है दोस्तों। तो ये ट्रिक आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा दोस्तों। आते हैं अगले ट्रिक पर। तो इस तरह से हमारे घरों में कभी-कभी जो है ये सीमेंट जो है और ये पपड़ी बन के उजड़ने लगता है, तो ये बहुत ही ख़राब लगता है। और अभी हमें मान लीजिए पुट्टी नहीं करवानी है, बहुत जल्द अभी हमें चूना या फिर पेंट नहीं करवाना है और अभी टाइम है हमारे घर को मरम्मत करवाने में, तो इस तरह से बहुत ख़राब लगता है। तो अगर आपके पास वाइट वाला कोलगेट हो तो इस तरह से आप लगाएं। और उस गड्ढे में, मेरा बहुत ज़्यादा गड्ढा हो गया है, बहुत ही हल्का गड्ढे में भी आप इसे भर सकते हैं। तो इस तरह से आप कोलगेट वाइट वाला ले लें। और ये जो है मैंने ली है दवाई का रैपर। कोई भी मेडिसिन आपके पास रखी हो तो उसका आप रैपर ले सकते हैं और इस तरह से इसको बराबर कर दें मंजन को, जो हमने लिया है टूथपेस्ट। तो बस इस तरह से आप इसको एकदम सेपरेट कर दीजिए और गड्ढों को हम भर सकते हैं। ये ख़राब नहीं लगेगा देखने में दोस्तों। ये बहुत ही कारगर है, ये ट्रिक ज़रूर इसे अपनाइएगा दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार है, तो ये करिएगा ज़रूर। अब आते हैं अगले ट्रिक पर। तो दोस्तों ये है मेरा चार्जर, और charger ka wire कभी-कभी बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है तो बहुत ही दिक्कत हो जाती है। मोबाइल हम चार्ज पर लगाएं और रखें कहाँ, रखने की कोई जगह नहीं होती है बोर्ड के पास हमारे, जो इलेक्ट्रिक बोर्ड होता है। तो अब हमें दिक्कत बहुत आ रही है, अब हम क्या करें दोस्तों। तो तब तक हम जुगाड़ करते हैं, तब तक मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा दोस्तों। मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है ज़रूर बताइएगा।
और अब जुगाड़ करते हैं, ये है मेरा मास्क। तो कोई भी मास्क जो घर में पड़ा हो, कपड़े का या फिर किसी भी चीज़ का, तो आप इस तरह से उसे ले लें और इस तरह चार्जर में लटका दें। और अब हम इसमें मोबाइल चार्ज में लगाएंगे और चार्ज पर लगा करके और हम इसको जो है मास्क के अंदर रख देंगे। तो ये बहुत ही सेफली ये चार्ज होता है और अगर फ़ोन भी आता है तो गिरने का भी डर नहीं होता, वाइब्रेट भी होती है मोबाइल, तो कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों आप मेरी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.